So Hi Friends, तो 7 July 2022 को Free Fire Game में एक New Top Up Event है, जिसमें कि आपको Lumber Gini का Skin मिल रहा है, वो भी दिखने में तो OPA Lumber Gini का Skin, साथी साथ इस Skin में आपको कुछ Attribute देखने के लिए मिल रहा है, तो हम लोग सबसे पहले जल्दी से Top Up कर लेते हैं, देखिए Top Up कर लिया वेने, अब जल्दी से Lumber Gini का Skin क्लेम कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग गेम के अंदर जाएंगे, और Lumber Gini के सारे Attribute को One By One टेस्ट करेंगे, यानि कि Top Speed कीतना है, मतलब पूरा Attribute को Practically Pro Explanation के साथ टेस्ट करने वाले हैं, और इस वीडियो को देखने के बाद जो New Lumber Gini का Skin है, इसका जो भी Attribute है, इससे Related आपको कोई भी Confusion नहीं होने वाला है, तो चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं, और जानते हैं Practically इस Lumber Gini की Ability क्या, तो आप लोग स्क्रीन पर देखें, यहाँ पर हम लोग Normal Lumber Gini, जो भीडावटी स्कीन Lumber Gini है, उसका Speed टेस्ट करेंगे इस हावाई पट्टी पर ठीक ना, अब यहाँ मैक्सिमम स्पीड पर ध्यान दिए, यहाँ पर 152, 153, 154, 156, 157, यानि 157 से ज्यादा Maximum Speed कभी नहीं जाता, यानि कि Maximum Speed जन 157 का हो गया, Normal Lumber Gini skin का, ठीक ना, अब हम लोग जो है न, New Top Up बाला जो Lumber Gini skin है, उसका Speed टेस्ट करते हैं, आप सिर्थ ध्यान से Maximum Speed पर ध्यान दिए, वहाँ Maximum Speed 162, 163, 164, यानि कि Maximum Speed 164 तक जा रहा है, आप दे Top Up बाल ये Lumber Gini skin का, ठीक ना, तो ये Comprehension देखने के बाद आपको खुद बाखुद पता चल गया हो, कि Normal Lumber Gini जो है, उसका Maximum Speed 157 तक है, ठीक ना, लेकिन ये जो Top Up बाला Lumber Gini skin है, इसका Maximum Speed 164 तक है, यानि कि 7 km per hour जादा Speed चल सकता है, New Top Up बाला इसकीन, उसके बाद हम लो तो दिखें, Land Mine कितना Damage देता है, मेरे पास Waste Helmet नहीं, आप दियान दीजेगा, Waste Helmet नहीं है, तो 171, 171 का Damage दिया Land Mine, ठीक ना, अब हम लोग यही Damage Test करेंगे, Top Up बाले Skin के साथ, ठीक नहीं, यहाँ भी मैंने Lumber Gini के आगे Land Mine लगा दिया है, और यहाँ भी मेरे पास Waste Helmet नहीं, अब देखें, यहाँ पर कितना Damage दे रहा है, यहाँ देखें, थोड़ा जादा Damage दे रहा है, 185 का Damage दे रहा है, तो मतलब कि घाड़ी के अंदर, Normal Lumber Gini के अंदर, 171 का Damage दिया है, लेकिन यह Top Up वाला Lumber Gini के अंदर, 185 का Damage दिया है, यहाँ पर आप देख सकते ह 14 Damage का Difference है, New Top Up वाले जो Lumber Gini है, इसके अंदर हम लोग को थोड़ा जादा Damage पढ़ने वाला है, इसके बाद आप लोग आगे देखें, Normal Lumber Gini को मैं यहाँ फोलने वाला हूँ, यहाँ मेरे पास UMP गन है, वो भी Without Skin वाला UMP गन है, और इसमें देखें, 30 Emo लगा हुआ है, और इसको फोलने में कितना Emo लगता है, आप सिर्फ देखें, आप सिर्फ देखते रही है कितना Emo लगता है, मेरे पास आप देखें, यहाँ पर 14 Emo बचा हुआ है, यानि कि Total 60 Emo, Solo Emo लगा है, Normal Lumber Gini को फोलने में, और Normal UMP यूच कर रहा हूँ, यहाँ कोई Skin नहीं है, उस यह जो Lumber Gini है, Top Up वाला Lumber Gini का Skin थोड़ा जादा मजबूत, अभी तक नहीं फूटा है, अब देख लिजे, कब फूटा है, अब सिर्फ देखते रही है, यहाँ देख लिजे, UMP गन में 11 Emo बचा हुआ है, और Lumber Gini फूट गया, यानि कि Lumber Gini फोलने में हम लोगको 19 Emo जहाँ पिछली बार Solo Emo लगा था, इस बार 19 Emo लगा, यानि कि New Top Up वाला जो Lumber Gini है, यह थोड़ा Strong है, तो अब तक जो आपने Practical में देखा, कि New Top Up वाला जो Lumber Gini है, यह थोड़ा Speed चलता है, 7 km per hour जो है ना, Normal Lumber Gini से Speed चलता है, उसके वाद लंबर Gini के अंदर अगर आप लंबर Gini है, यह थोड़ा जादा Strong है, इसका Body थोड़ा जादा Strong है, इसको फोड़ने के लिए आपको जादा Amos के उपर मारना होगा, तब यह फूटेगा, तो इस वीडियो में मैंने New Top Up वाला लंबर Gini के पुरा डिटेल्स Explanation कर दिया, पुरा Practically आपको दिखाया, कि क्य